को समझाने वाला हूँ पेड कंटेंट है मेरे भाई, फ्री में दे रहा हूँ, समझ रहे हो, फ्री में दे रहा हूँ, फ्री में।
क्योंकि
<laughs> पेड कंटेंट है, फ्री में दे रहा हूँ। सो बिल्कुल उड़ा लो, देख लो और सीख लो, सीख लो, सीख लो।
और इसको दो
अगर अभी तक नहीं सीखे तो अब सीख लो। आज मैं तुम्हें बता रहा हूँ 6328 की चार्जिंग का सर्किट, क्योंकि अगर पुराने का कुछ पता नहीं है तो नए का क्या पता होगा, और पुराने का पता होना बहुत जरूरी है। सो ये video sense, I sense, bat on, BCDT and VDR, VDRV, so और चार्जिंग एलडीओ।
आने वाला हूँ बैट
सो इस वीडियो में कोई भी चार्जिंग आईसी का ऐसा सर्किट आ रहा है जिसमें mosfet भी लगा है और जिसमें transistor भी लगा है, तो वो दोनों कॉम्बो अगर आ रहा है, सो आज मैं वादा करता हूं आपसे कि बना लोगे, बना लोगे यार
आपके पास
हम सुनते हैं सिर्फ अपनी जिद की।
एक वीडियो को।
जिद है मेरा फितूर, जिद है मेरा गुरूर, जिद है मेरी जुर्रत।
सीख लो, सीख लो, सीख लो। अगर अभी तक नहीं सीखे तो अब सीख लो। आज मैं तुम्हें बता रहा हूँ 6328 की चार्जिंग का सर्किट, क्योंकि अगर पुराने का कुछ पता नहीं है तो नए का क्या पता होगा, और पुराने का पता होना बहुत जरूरी है। सो ये वीडियो तुम्हारे लिए है और ये वीडियो आप लोगों के लिए इंटरटेनिंग भी होगा, साथ में नॉलेजेबल भी होगा। और ऐसे वीडियो देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना यार, क्योंकि ये चैनल में आपको मिलेगी ज़बरदस्त नॉलेज और ज़बरदस्त जानकारी। सो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ मीडियाटेक के आने वाले पुराने मॉडल में जो कभी भूले बसले हो सकता है किसी भाई के पास गांव या किसी भाई के पास आ अभी भी आ रहे हो, हैं, क्योंकि अभी भी देखा जाए तो कार्बन, आईटेल, ये सारे फ़ोन कहीं ना कहीं कॉपी वर्जन में कहीं ना कहीं आ ही जाते हैं। सो अगर आपके पास में 6328V का सर्किट आ रहा है या आपके पास में कोई भी चार्जिंग आईसी का ऐसा सर्किट आ रहा है जिसमें mosfet भी लगा है और जिसमें transistor भी लगा है, तो वो दोनों कॉम्बो अगर आ रहा है, सो आज मैं वादा करता हूं आपसे कि बना लोगे, बना लोगे यार। एक वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि पेड कंटेंट है मेरे भाई, फ्री में दे रहा हूं, समझ रहे हो, फ्री में दे रहा हूं, फ्री में। <laughs> पेड कंटेंट है, फ्री में दे रहा हूं। सो बिल्कुल उड़ा लो, देख लो और इसको दो बार देखो, तीन बार देखो, ड्राइंग बनाओ, जितना हो सकता है समझो, क्योंकि बाकी टीचर्स तो समझ ही लेंगे, समझना तुमको है मेरी जान। सो अगर मैं बात करता हूं, आज मैं आपको समझाने वाला हूं bat sense, I sense, bat on, BCDT and VDR, VDRV, so और चार्जिंग एलडीओ। सो इस वीडियो को कंटेंट बहुत ज़्यादा है, तो इसलिए लाइक भी और कमेंट भी एकदम दबा के हो जाना चाहिए और सब्सक्राइब कर दो, बोलते ना बिल्कुल 5000 लाइक कि बिल्कुल पाँच हज़ार व्यू के ऊपर चाहिए मुझे एक दिन के अंदर। समझ में आ रहा है क्या? तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों इस चार्जिंग सर्किट में एक mosfet भी रहता है और एक transistor रहता है। मेन आईसी mosfet होती है, बट अगर हम बात करेंगे transistor आईसी सबसे बड़ी दिखती है अगर आपको बात करें, बट दोनों ही सर्किट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आइए चलते हैं सर्किट पे और देखते हैं कि ये कैसे। मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर आपके पास ये सर्किट आ रहा है तो आप उसको कैसे आइडेंटिफाई करोगे कि जो सर्किट मैं आपको सिखा रहा हूं क्या आपको वही सर्किट आपको यही सर्किट में मिलने वाला है। अगर आपको किसी भी सर्किट में चार्जिंग सेक्शन में आपको यहां पर ये दो चीज मिल रही हो, ध्यान देना ये दो चीज, मैं आपको एक छोटा सा एरो बना के दे देता हूं, नोटिस करना। अगर आपको किसी भी सर्किट में एक इस तरह का mosfet ये दिखाई दे रहा है, एक इस तरह का mosfet और एक इस तरह का transistor, ये दो चीज आपको दिखाई दे रहा है। ये दो चीज अगर आपको दिखाई दे रही है, देखो मैं थोड़ा कलर चेंज करके दिखाता हूं। ये देखो एक इस तरह का mosfet और एक इस तरह का transistor, ये दो चीज आपको दिखाई दे रही है। सो बेसिकली इस सर्किट को ही मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं, बट बोर्नियो से नहीं यार, क्योंकि बोर्नियो वोर्नियो क्या, बोर्नियो बच्चे बनाते हैं, हम थोड़े बड़ों वाली काम बात करते हैं और हम थोड़ा बड़ों की नॉलेज लेते हैं। समझ में आ रहा है क्या? सो, अगर आपके पास किसी फोन में ये mosfet और ये transistor का सर्किट आया तो ये वीडियो तुम्हारे लिए सौगात है मेरी जान। किसी भी इंस्टीट्यूट में जाने की जरूरत नहीं है, फिलहाल इस वीडियो से मजे उठा लो, फिर बाद में देख लेना यार, Devratn Agrawal के पास आ जाना, ऐसा सिखाऊंगा कि आत्मा तृप्त हो जाएगी <laughs> सच में। सो, अगर मैं बात करूं दोस्तों, यहाँ पर इसका सर्किट, इसके स्कीमेटिक से सबसे मेन होता है स्कीमेटिक।
तो मैं इसका सर्किट।
अगर वो नॉलेज में आ गया तो हम सर्किट में कुछ भी बना सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। समझ में आ रहा है क्या? तो अभी मैं इसको आपको इसको स्कीमेटिक से यहाँ पर बताना चाहता हूँ। देखिए फॉर एग्जाम्पल ये एक पीसीबी का लेआउट है, एक पुरानी ओल्ड मोबाइल का, जिसमें आप नोटिस करो यहाँ पर दो चीज़ें लगी हुई हैं, एक Q301 और एक Q300। तो दोनों ही Q हैं। हालांकि Q को कई सर्किट transistor बताते हैं और यही Q को कई सर्किट mosfet भी बताते हैं। देखा जाए तो Q एक डायोड को ही रेफर करता है। सो अगर मैं बात करूं यहाँ पर इसी के स्कीमेटिक में, और यहाँ पर देखिए इसका नाम है Q301। मैं इसके स्कीमेटिक में यहाँ पर अगर सर्च करूं Q301 तो मुझे ये यहाँ पर आ जाएगा। नोटिस कीजिएगा, ये देखिए ये लगा हुआ है। तो थोड़ा सा जूम करूंगा, देखिए यहाँ पर है Q300 और यहाँ पे है Q301। तो ये जो बड़ा सा आपको दिखाई दे रहा है Q301, ये सर्किट आपको ऐसा दिखाई देगा। ये देखिए यहाँ पर, ये देखिए Q3। अच्छा देखो Q301 यहाँ पे इसको ये डाला गया और यहाँ पे Q300 इस पे यहाँ पे डाला गया है।
सो, आप नोटिस करो Q301 and Q300। सो ये यहाँ पे एक mosfet है और ये एक mosfet जैसी transistor आईसी है जिसको हम बेसिकली हम बात करेंगे यहाँ पर हम बेस एमीटर कलेक्टर के बेस के आधार पर के बेस पर ये काम कर रही है और यहाँ पर एक mosfet लगा हुआ है। तो आइए समझते हैं इस सर्किट को और देखते हैं कि यहाँ पे सर्किट कैसा वर्क कर रहा है। दोस्तों इसको मैं थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन करूंगा, ये देखिए। तो आइए समझते हैं सर्किट को कि ये सर्किट कैसे यहाँ पर काम कर रहा है। तो इस सर्किट को हम क्या करते हैं, अपने बोर्ड पे ले लेते हैं तो ज़्यादा बेटर होगा, पर हालांकि मैं फ़िलहाल तो जूम करके भी बता सकता हूँ। ये देखिए, तो सबसे पहले अगर सर्किट में वोल्टेज की बात करेंगे, नोटिस कीजिएगा, आप देखिए कि कहाँ कहाँ आपको वोल्टेज जा रहा है। तो जैसे ही आप चार्जर लगाओगे आपको सबसे पहले बी बस मिलेगा। और दोस्तों उस आपके फ़ोन में भी एक आपको जो वोल्टेज एक प्रोटेक्शन आईसी होती है जिसको हम चार्जिंग वोल्टेज प्रोटेक्शन आईसी बोलते हैं, ओवीपी, वो आईसी भी देखने को मिलेगी। यहाँ पर आप देखिए, ये देखिए ओवीपी दिख रहा है आपको, यहाँ पर 12 वोल्टेज यहाँ पर लिखा है। सो बी बस के थ्रू 5 वोल्टेज एंटर होंगे और यहाँ पर आपको जो लाइन होगी वो बी बस एंटर होगी। अब इसके बाद में ये वोल्टेज के जो फिल्ट्रेशन करेगा वो एक 25 वोल्ट का एक कैपेसिटर करेगा, एक 1 माइक्रोफैराड का एक यहाँ पे पैरेलल कैपेसिटर लगा है जो इस वोल्टेज के लिए प्रोटेक्शन के लिए लगाया गया है, जिसको फिल्ट्रेशन करेगा। अब तो मेरा कैपेसिटर का वीडियो देखे होंगे ना कि पैरेलल में क्या काम करता है, स्टेबलाइजेशन, फिल्ट्रेशन, तो बहुत अलग अलग चीज़ें जो मैंने बताई हैं। तो और अगर मैं बात करूँ इसके बाद एक रजिस्टर लगा हुआ है और उस रजिस्टर के बाद आप देखिए दो रजिस्टर लगाए गए हैं, हम इसको बोल देते हैं R1 और इसको बोल देते हैं R2। अब देखो यहाँ पर हालांकि इसकी वैल्यू नहीं लिखी गई है, पर मैं बता दूं ये आपके K में आते हैं, तो तकरीबन ये 220 K का और तकरीबन ये भी उतने एक 200 K का। सो बेसिकली आपको यहाँ पर 5 और यहाँ पर अगर हम बात करेंगे, यहाँ पर जो कुछ कुछ मोबाइल में VCDT पर जो वोल्टेज बनते हैं वो 0.8 और 0.9 के बराबर समथिंग मिलते हैं। अगर यहाँ पर मान लो रजिस्टर कुछ ऐसा, क्योंकि आपको है ना इसकी वैल्यू निकालनी पड़ेगी, क्योंकि ये वोल्टेज डिवाइडर सर्किट यहाँ पे बन रहा है। नोटिस कीजिए एक सिरा R2 ground है, तो यहाँ पर वोल्टेज डिवाइडर सर्किट बन रहा है। आपके वो रजिस्टर के तौर पे ये पता चलेगा कि यहाँ पर VCDT को कितना वोल्टेज चाहिए। तो VCDT का फुल फॉर्म होता है voltage charging deduction supply. So voltage charging deduction supply एक सेंस है, वो ये मानती है कि जैसे ही आप चार्जर लगाओगे आपके यहाँ पर एक कुछ चार्जिंग का डिडक्शन में उसको मिलना चाहिए। अगर ये डिडक्शन उसको नहीं मिलता है दोस्तों तो ये आपको चार्जिंग एरर दे देगी। ध्यान देना, क्या दे देगी? चार्जिंग एरर। तो पहला एरर आपको ये मिल गया, चार्जिंग एरर ये दे देगी। समझ में आ रहा है? अब इसके बाद यही सप्लाई अगर मैं बात करूं आगे जाती है और आगे जाके नोट कीजिए यहां पर, अब इसके बाद यही सप्लाई आगे जाती है और आप नोट कीजिए यहां से वापस, यहां तो नीचे आपको बी बस ही आ रहा है, पाँच वोल्टेज के साथ, और ये बी बस आकर इस यहाँ पर एक transistor लगा हुआ है और ये transistor का आपका एमीटर है और यहाँ पर आपका transistor का बेस है और यहाँ पर transistor का कलेक्टर है। और ये एक पी चैनल का transistor लगा हुआ है, ठीक है। ये एक कौन से चैनल का लगा हुआ है दोस्तों? पी चैनल का transistor यहाँ पर यूज किया गया है switching के लिए। अगर मैं बात करूँ transistor क्यों यूज करते हैं, switching के लिए। और यहाँ पर उसके बाद ये जो वोल्टेज है इसके एमीटर पे डाले गए हैं। अब मैं बताऊंगा कि कलेक्टर पे कैसे वोल्टेज निकाल रहे हैं, इसको भी समझेगा। तो उसके साथ यहाँ पर एक और हाई वैल्यू रजिस्टर का एक एच बी आर रजिस्टर का यूज़ किया गया है और इस रजिस्टर से यूज़ करने के बाद में यहाँ चार्जिंग एलडीओ पे जो वोल्टेज बनते हैं वो बनते हैं 2.8 वोल्ट। सो बेसिकली यहाँ पर 2.8 वोल्ट यहाँ पर मिलकर बनते हैं और चार्जिंग एलडीओ को अगर ये वोल्टेज नहीं मिलते हैं तो वो भी आपका चार्जिंग एरर में आएगा। और बेसिकली इस कंडीशन में एक कंडीशन और बन सकती है कि इस कंडीशन में आपको यहाँ पर फेक चार्जिंग आएगा। अगर मान लीजिए चार्जिंग एलडीओ नहीं बनता है तो फेक चार्ज, मतलब आपका चार्जिंग तो शो होगा पर डिटेक्ट नहीं, मतलब चार्जिंग तो होगा पर एम्पियर नहीं बढ़ेंगे, बैटरी आपकी आपका डीसी को स्टोर नहीं करेगा, ठीक है। सो नोटिस करो यहाँ पर आपने देखा यहाँ पर कुछ सेंस के बराबर वोल्टेज आते हैं। अब ये डिपेंड करता है रजिस्टर में कितने हैं, जैसे पॉइंट नाइन। अब सपोज यहाँ पर हंड्रेड के का रजिस्टर है, यहाँ पर हंड्रेड के का रजिस्टर है, तो ये वोल्टेज आधा हो जाएगा, तब ये वोल्टेज यहाँ पर 2.8 वोल्टेज बनकर आएंगे। सो जो भी होगा उस रजिस्टर के मान के हिसाब से वोल्टेज होगा। मैं इसका एक और सर्किट निकालता हूँ जिसमें हम इसका वोल्टेज, जिसका रजिस्टर का मान निकालेंगे कि एक्चुअल में क्या वोल्टेज बन रहा है, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं, नोटिस कीजिए, तो ए, अब इसको मैं फिर से थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूं कहां पे क्या आ रहा है। देखिए मेरी तो आदत ही है, ये क्लास में भी करता हूं दस बार, यार मेरे को सेटिस्फैक्शन होना चाहिए, मेरे को हो गया तो तुम्हारे को तो होगा ही होगा। सो मैं क्या बोला, यहाँ पर क्या कौन सी लाइन आ रही बोलो, बी बस। यहाँ पे भी कौन सी लाइन आ रही बोलो, बी बस। और ये बी बस इसके एमीटर पे जा रही है, पी चैनल का transistor. और यहाँ से डिवाइडर सर्किट से इसको एक सेंस लाइन जा रही है, सेंस वोल्टेज जा रहे हैं, और ये है वीसीडीटी। अब ये वोल्टेज पॉइंट नाइन जनरली कुछ कुछ मोबाइल में होता है और कुछ मोबाइल में 2.8। अगर ये मान लीजिए मैं 2.8 किस बेस पे बोल रहा हूं, अगर दोनों का रजिस्टर का वैल्यू सेम रहेगा तो 2.8 रहेगा, अगर अलग रहा तो ये बिल्कुल 0.9 पे चला जाएगा। पर ये होना बहुत जरूरी है क्योंकि अगर power ic, और ये लगा होता है आपके power ic के अंदर, और यहाँ पर ये वीसीडीटी, तो आपको वीसीडीटी समझ में आया। और जब तक वीसीडीटी का पैड ये वोल्टेज सेंस नहीं करेगा आपका वो एरर बना रहेगा। सो, अगर power ic का ये पैड भी ओपन हो गया और ये वोल्टेज यहाँ बन भी रहा है तो भी कोई मतलब नहीं है, आपको आईसी निकालकर इस पैड से इस लाइन को जंपर मारना पड़ेगा। या तो मैं इसका एक डायरेक्ट सोल्यूशन बता दूं, आप क्या कीजिएगा, इस वीसीडी लाइन को डायरेक्ट पॉइंट नाइन सेंस करवाइएगा एक डिवाइडर रजिस्टर लगाकर अलग से कहीं से भी, कोई फर्क नहीं पड़ता।
इसको कहते हैं बेवकूफ बनाना। हाँ, आप power को बेवकूफ बना रहे हो वीसीडीटी के थ्रू। सो अगर मैं बात करूं, अब यहाँ पर चार्जिंग एलडीओ भी आपकी आईसी के अंदर ही जाती है और चार्जिंग एलडीओ को आपको यहाँ पर 2.8 वोल्टेज मिलते हैं और ये 2.8 वोल्टेज नहीं मिले तो फेक चार्जिंग बनता है। और अगर इसके बाद अब देखिए वोल्टेज ड्राइव बेसिकली क्या होता है, ये आईसी से आता है। यहाँ पर जनरली 2.8 वोल्टेज ये आईसी निकालती है, वोल्टेज को ड्राइव करती है और ये आईसी निकालती है। अब ये आईसी निकाल के कहाँ देती है, नोटिस कीजिएगा। सो ये सर्किट को थोड़ा एक्सप्लेन करता हूँ। देखिए, तो अगर मैं इस सर्किट को थोड़ा सा एक्सप्लेन करूं और ये ये कैसे निकाल रही है, नोटिस कीजिए। तो कैसे ही एक mosfet और transistor मिलकर switching कर रहे हैं आपस में, ध्यान दीजिएगा, क्योंकि दोनों की जरूरत है, हम बाईपास नहीं कर सकते हैं। बहुत सारे लोग करते हैं, बाईपास कर देते हैं, सीधे यहाँ से उठाते हैं जंपर और यहाँ मार देते हैं। ऐसा मत करो, ऐसा <laughs> करने से तुम्हारे फ़ोन को, तुम्हारा आईसी जो power है वो हीट हो जाएगा और तुम्हारा power डेड भी हो सकता है, ठीक है। और ये चार्जिंग का कोई सोल्यूशन नहीं होता है। अगर मैं बात करूं, अगर मैं बात करूं इसका एक्चुअल सोल्यूशन क्या है, सो नोटिस कीजिए, अगर मैं इसका एक्चुअल सोल्यूशन निकालूं, देखिए, सो देखिए दोस्तों, जय यहाँ से 5 वोल्टेज ड्राइव करते हैं एक रजिस्टर के साथ, जैसे कि मैंने बताया यहाँ पर 2.8 वोल्टेज आ जाता है। अब यहाँ पर एक एन टाइप का आपका एन टाइप का mosfet लगा होता है, तो ये एन टाइप का mosfet यूज किया गया है, metal oxide semiconductor field effect transistor, जिसको आपको पता है, मेरा वो वीडियो देखिएगा, लिंक मैं डाल दूंगा कि mosfet कैसे काम करता है, सब कुछ मैंने वीडियो में बताया गया है। सो mosfet आप देखिए, सो ये बेसिकली इसका गेट है और यहाँ पे हम बात करेंगे ये इसका सोर्स है और यहाँ पे हम बात करेंगे इसका ड्रेन है। तो जैसे ही सोर्स पर ये 2.8 वोल्टेज आएगा, नोटिस कीजिए यहाँ पर, तो ये mosfet switching करेगा और ड्रेन पर 2.8 वोल्टेज, सो ड्रेन पर 2.8 वोल्टेज देगा। तो देखिए दोस्तों, मेरा है ना जो मेरा पैनल का पेन है वो मुझे मिल नहीं रहा है, तो मुझे एक है ना क्या यूज़ करना पड़ रहा है <laughs> आपका, आप ये समझ ही सकते हैं। तो इसको मैं फिर से थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखिए जैसे ही यहाँ पर 2.8 वोल्टेज यहाँ पर आपको नीचे आएंगे, ये आपका power ic यहाँ पे 2.8 वोल्टेज निकालेगा, यहाँ पे 2.8 वोल्टेज निकालेगा और रिस्पेक्टिव सो आपका यहाँ पर अगर मैं बात करूंगा ये मेरा गेट होगा और respective to gate to source यहाँ पर आपको, आपको ड्रेन पे ये वोल्टेज स्विच करेगा और वोल्टेज स्विच करके यहाँ पर 2.8 वोल्टेज दे देगा। और अब आपको यहाँ के इसके गेट इसके बेस पर और यहाँ पर आपको 2.8 वोल्टेज मिल जाएगा। आप नोटिस करो एमीटर पे ऑलरेडी आपको 5 वोल्ट मिल रहा है। सो, यहाँ पर पी चैनल का जो transistor है वो ऐसे काम करेगा कि जहाँ पर रिस्पेक्टिव एमीटर टू बेस अगर यहाँ जो एमीटर है वो हाई है, सो आपको ये एमीटर बेसिकली ये transistor यहाँ पे switching करेगा और कलेक्टर पे एक 4.2 वोल्टेज को ड्राइव करवाएगा। सो बेसिकली ये जो रजिस्टर है और ये जो transistor है यहाँ पर ये ऐस, इस तरह के वोल्टेज ड्राइव कराएगा। अगर दोस्तों ये वोल्टेज आना बंद हो जाएगा तो ये transistor ऑफ हो जाएगा, ध्यान रखना।
और ये 2.8 वोल्टेज आना बंद हो जाएगा तो ये mosfet ऑफ हो जाएगा। ये वोल्टेज ड्राइव अगर आना बंद हो जाएगा तो ये mosfet ऑफ हो जाएगा। इन दोनों को ऑन होना बहुत जरूरी है। तो इसका ऑन होने के लिए इस पर 2.8 बेस पर मिलना और इसका ऑन होने के लिए इस पर 5 वोल्टेज एमीटर पर मिलना बहुत जरूरी है, तो जाके ये transistor काम करेगा और कलेक्टर पे 4.2 वोल्टेज देगा। और इसके अगर mosfet की बात करेंगे तो इसके mosfet पे गेट पे 2.8 वोल्टेज मिलना बहुत जरूरी है, चार्जर लगाने के बाद ही, डायरेक्ट नहीं और इनडायरेक्ट नहीं। अगर मैं बात करूं तो आफ्टर चार्जर लगाकर ही मिलेगा और इसके जो सोर्स पर आपको 2.8 वोल्टेज मिलेगा तो जाके इसके ड्रेन पे वोल्टेज बनेगा और तब जाके यहाँ पे 4.2 वोल्टेज मिलेगा। अब इसको थोड़ा सा और आगे एक्सप्लेन करता हूं। सो नोटिस कीजिए दोस्तों यहाँ पर, अब इसके बाद क्या हो रहा है देखिए। अब इसके बाद जैसे ही वो 4.2 वोल्टेज बन जाता है और वो 4.2 वोल्टेज एक सेंस रजिस्टर में, जिसको हम बोलते हैं चार्जिंग सेंस रजिस्टर, और आप देखे होंगे एक कोड रजिस्टर होता होगा आपके फोन में इस तरह का, तो ये चार्जिंग सेंस रजिस्टर है। इस रजिस्टर के से होता हुआ, इस रजिस्टर से होता हुआ ये आपके बी बैट पर आ जाएगा और आपको 4.2 वोल्टेज देगा। बट सिर्फ इसका काम चार्जिंग नहीं है, इसका काम एम्पियर और बैट को सेंस करना भी है। इसलिए इसी रजिस्टर के थ्रू एक आईसी के अंदर दो लाइन और बनी होगी जिसको हम बोलेंगे I sense, और एक लाइन बनी होगी जिसको हम बोलेंगे बैट सेंस। तो बेसिकली ये बैट सेंस और ये आई सेंस। सो बेसिकली आप नोटिस करो जैसे ये 4.2 वोल्टेज बनेंगे, ये वोल्टेज इस I sense को सेंस होना चाहिए आईसी के अंदर इस पैड लाइन पर, ठीक है। और जैसे ही ये आगे ड्राइव करेगा तो यहाँ से बैट सेंस होना चाहिए, क्योंकि अगर ये नहीं हुआ तो फेक चार्जिंग बनेगा और ये नहीं हुआ तो आपका फोन बैटरी से ऑन नहीं होगा। मतलब आपका फोन केवल डीसी से ऑन होगा पर बैटरी से ऑन नहीं होगा। समझ में आ रहा है? और इस इसलिए हमको I sense और बैट सेंस की लाइन है power ic के अंदर निकाल के चेक करनी बहुत जरूरी है मीडियाटेक के सेटों में। और ये I sense और बैट सेंस आपको बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है मीडियाटेक के अंदर, और ये तब जाके आपको बी बैट पर आ जाती है। और अगर मैं यहाँ पर इस I sense और बी सेंस को अगर मैं यहाँ पर टिक करूँ, नोटिस कीजिएगा, और अगर मैं इसको यहाँ पर देखा हूँ, ये जो यहाँ पर नोटिस करो तो ये देखो ये आपकी आ जाती है power के अंदर। जैसे यहाँ पे देखिए 6323 है, हालांकि ये पुरानी आईसी है, मैं 28 की बात कर रहा हूँ, सारी आईसीओ में यही सर्किट है। अभी की लेटेस्ट आईसीओ में भी देखोगे तो आपको यही सर्किट देखने को मिलेगा। और अब यहाँ पर इस चार्जिंग में अगर मैं वोल्टेज की बात करूंगा तो आपको क्या-क्या यहाँ पर देखने को मिलेगा, आइए यहाँ पर भी बात कर लेते हैं। तो दोस्तों जैसे ही अगर आप चार्जर लगाते हैं तो सबसे ज़्यादा बैट सेंस पर आपको 4.2 वोल्टेज देखने को मिलेंगे, I sense पर 4.2 वोल्टेज देखने को मिलेंगे, बैट ऑन पर, क्योंकि बैट ऑन की जो सप्लाई है ये आपके थर्मल की लाइन है, सो थर्मल की लाइन है ये, मतलब बी टाइम की सप्लाई है। तो इसके लिए मैं एक वीडियो अलग बनाऊंगा किस पे कितना वोल्टेज मिलेगा। वीसीडीटी पर आपको 0.9, मैक्सिमम 2.8 और वीडी और वीडी वोल्टेज ड्राइव पर आपको 2.8 वोल्टेज देखने को मिलेंगे। चार्जिंग एलडीओ पर आपको 2.8 वोल्टेज देखने को मिलेंगे। अब यहां पर मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं कि कौन सी लाइन से क्या फॉल्ट निकलेगा। अगर ये लाइन ओपन हुई बैट सेंस तो बैटरी से आपका सेट ऑन नहीं होने वाला।
ये लाइन अगर ओपन हुई तो फेक चार्जिंग आपकी आ जाएगी। आपकी वीसीडीटी लाइन अगर नहीं हुई तो चार्जिंग एरर आ जाएगा, मतलब आपको जैसी चार्ज में लगाओगे तो कुछ आपको सिंबल शो होंगे। और वोल्टेज ड्राइव की लाइन शो नहीं हुई तो चार्जिंग एरर आएगा, चार्जिंग एरर, और चार्जिंग एलडीओ शो नहीं हुआ तो फेक चार्जिंग आएगा। सो, इस तरीके से ये आपको आने वाला है। तो आपको power ic पढ़ना आना चाहिए, आपको power ic के पैड लाइन से आपको बाहर जंपर मारते आना चाहिए, आपको आईसी निकालते लगाते आना चाहिए, और ऊपर इवन आपको ये सारे सर्किट का नॉलेज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो दोस्तों कैसा लगा ये नॉलेज मुझे बताएगा ज़रूर, क्योंकि मैंने आपको यहाँ पर हाईलाइट किया हुआ है, क्योंकि मैंने आपको यहाँ पर हाईलाइट किया हुआ है power, वो power जिसके बारे में कोई बात नहीं करता है या जिसके बारे में कोई नॉलेज नहीं देता है, और ये बहुत ही डिफिकल्ट माना जाता था उस टाइम पे, बट ये बहुत ईजी है, तो इसको ईजी बनाना पड़ता है नॉलेज के साथ। सो, अब आप समझ गए होंगे बैट सेंस मतलब जो बैटरी को सेंस करती है, अगर ये बैट सेंस की लाइन काम नहीं करेगी तो आपकी बैटरी सेंस नहीं करेगी। I sense जिससे एम्पियर हम बात करें, एम्पियर सेंस कराते हैं हमारे आ, आ, जो power ic है वो एम्पियर को सेंस करती है। अगर ये 4.2 वोल्टेज को सेंस नहीं करेगी तो ये आपको एम्पियर बढ़ाने नहीं देगी। सो, अगर I sense काम नहीं करेगा तो फेक चार्जिंग बन जाएगा, बैट सेंस काम नहीं करेगा तो बैटरी आपकी काम नहीं करेगी, मतलब सेंस नहीं करेगी। और बैट ऑन थर्मल की लाइन है और वीसीडीटी मतलब चार्जिंग डिटेक्शन है, तो डिटेक्शन होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। वोल्टेज ड्राइव और चार्जिंग एलडीओ ये चार्जिंग के इंटरनल पार्ट है। तो ये वीडियो कैसा लगा मुझे बताएगा जरूर। ऐसे कुछ नए नए और अतरंगी वीडियो के लिए भाई लाइक और सब्सक्राइब तो बनता है ना। और दोस्तों अगर इंस्टीट्यूट में आना है ना तो आ जाओ एक बार मैं कॉल करके, और कहीं मत देखो, क्योंकि जो मैं दूंगा ना वो नेक्स्ट लेवल होगा। कहते हैं ना वर्ल्ड लेवल टीचिंग, वो मिलेगी। तो आपको ये देखकर और अच्छा लगा होगा कि एक इंस्टीट्यूट बैकअप को भी सपोर्ट दे रहा है ना, मतलब पुराने स्टूडेंट को भी बुला रहा है, सपोर्ट दे रहा है।
सीपीयू पे सर।
लास्ट डे क्या करके गए आप?
लास्ट डे हम लोगों ने डबल डेकर सीपीयू को मतलब जो है निकाले और उसके बाद रिबॉल भी किए, उसको लगाए भी पूरा पूरा।
मतलब क्लीनिंग प्रोसेस पूरा किया। लास्ट डेट आपने क्या किया?
Sir dual decker CPU.
Dual decker CPU आपने रिबॉलिंग और रिबॉलिंग किया, निकाला, क्लीन किया, वो मैटर समझ में आई आपको यहाँ पर?
हाँ जी बिल्कुल सर।
सीपीयू भी किया। लास्ट डे क्या करके गए?
लास्ट डबल डेकर की है।
डबल से लास्ट डे क्या करके गए आप?
सर डबल डेकर किए लास्ट में सर।
डुअल डेकर किया ना आपने।
Yes sir.
लास्ट डे क्या किया?
डबल
डबल डेकर सीपीयू करके गए। चाहता हूँ आखिरी दिन आपने क्या किया?
Sir double decker CPU
double decker CPU.
कैसे रिवॉल्व करके लगाना है, क्लीनिंग प्रोसेस, फिर यूनिट यूनिवर्स सब स्टूडेंट।
ये सारी चीज की, ये आपने किया, सारे स्टूडेंट ने की, सब स्टूडेंट ने। आज आपने क्या किया आज के दिन बताओ?
सर डबल डेकर किया है मैंने, ओपनिंग, क्लीनिंग और रिबॉलिंग।
बहुत अच्छे किया आपने। पहले आप पूरी क्लास में पहले थे जिसने सबसे पहले डन किया।
हाँ जी बिल्कुल।
आज आपने क्या किया आज के दिन में बताइए?
सर आज हमने डबल डेकर किया सर।
डबल डेकर किया आपने। आप मेरे साथ दिन है, आज सबसे क्या करवाया गया?
आज सीपीयू डबल डेकर जो होता है उसको निकाल के रिवॉल्व करके वापस बिठाया।
पूरी क्लीनिंग प्रोसेस करवाई आप। मेरे साथ ने क्या किया आज के दिन?
Sir dual decker.
Dual decker CPU आपने क्या क्या किया उसमें बताइए?
Sir dual decker निकाल के और फिर लगाए।
मतलब उसका रैम क्लीन करके और उसका सीपीयू और वो किस स्टेंसिल से किया आपने?
रैम और यूनिवर्सल से।
यूनिवर्सल प्रैक्टिकल करने मिलता है कि नहीं मिलता है?
यस सर, बिल्कुल मिलता है।
आज आपने क्या किया करो?
Dual decker CPU.
Dual decker CPU किया यहाँ पर, या आपने खुद किया खुद से?
यस सर, खुद किया।
आपने क्या किया आज के दिन का बताओ?
सर आज मैं आज double decker CPU yes sir.
double decker CPU कर रहे हैं आप, और वो भी किससे किया आपने?
यूनिवर्सल स्टेंसिल से।
Yes sir, universal.
ऐसा कुछ आपने आज आखिरी दिन क्या किया? आज आखिरी लास्ट दिन।
सर आज आखिरी दिन था। सर हम सबने ना dual decker CPU sir RAM और सीपीयू उतार के दोबारा लगाया है सर सभी बच्चों ने।
और आज आपने क्या किया आज के दिन?
सीपीयू उतार दिया सर सर dual CPU
dual CPU किस कौन सी तारीख को आए थे?
सर हम ट्वेंटी फाइव पर।
कौन क्या किया आज के दिन बताइए बस आपने।
सर हमने ड्यूल डेकर किया सर।
डुअल डेकर किया आपने? मेरे साथ में।
इंडिया का सबसे नंबर वन इंस्टीट्यूट।